अभी कुछ लोग PSC के जो सेलेक्शन हुए उसमें सवाल उठाएं भारती जन्ता पार्टी सासंद काल में चाहे देश में हो चाहे राजचे में भारती जन्ता पार्टी अभी आरोप लगा रही है और जिस प्रकार से सोसल मीडिया में जो बात है कही जा रही है क्योंकि कोई भी सेलेक्ट बच्चे हैं यदि वो राजितिक परवार के हैं या जूर्योट्रेट से कहें कोई अपराद नहीं है परवार से संबंदित होना क्या हो वो अयुग्यता का परचायक है और यदि उनके पास भारती जन्ता पार्टी पास कोई तख्य है है कि उसे सामें ले जाना चाहिए तो जांच कर आए तो जिए कहीं गल्दी है सेलेक्टिन में कहीं गड़बड़ी है तो जरूर्ण उसकी जांच कर आएगए लेकिन ऐसा करके प्रदेश का महौल खराब नहीं करना चाहिए मेरे पास आरती जन्ता पार्टी सासनकाल के एकेंद्र हो राज्य हो वह सलेक्ट हुए बच्चों के भी नाम है लेकिन उजागर करूंगा तो उनका भी मन खराब होगा लेकिन आपके पास रत्य है तो निस्षी दुरुप से सामने लाए जाना जाए दूसरी बात भारती जन्ता पार्टी उसके नेताओं के बच्चे विधान सभा में लोग सभा में टिकेट दिया जाता है तब बोलते ह है कि योग्यता के अधार पर दिया गया और अब जब किसी अधिकारी के या किसी नेता के परवार के सदस सलेक्ट हो रहे हैं तो उसके उंगली उठाई जा रही है यह भारती जन्ता पार्टी दोहरा चरित रहे हैं और यह मैं इसे उचित नहीं मांगा क्यों महाल खराब कर जिसके पहले क्या ने थाओं बीरो कॉर्स के बच्चे बच्चे सलेक्ट होए हैं इसके पहले क्या नेताओं बि 완 लेकिन आपके पास सब्सक्राइब है जरूर दीजिए तो शिकायत के हम जांच कराएं लेकिन आनवास्यक महोल खराब मत करिए इससे नौजानों में गलत संदेश जाता है एक राजितिक दल के लोग हैं आपकी जिम्मेदारी है लेकिन के वर आरोप लगा देने से इससे वह जो चैनी चुछात चात रहे हैं उसके मन में इसका बुरा प्रभाव जरूर रहा है दवल एंजिन के सरकार अनपी जी का डिजिटल चैनल लाइक शेयर कमेंट और सब्सक्राइब जरूर करें